हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, सभी को अच्छे तरीके से स्टडी करना। लिंक नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री STOCK MARKET CLASSES, इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके यहाँ पे भी ऑल सिलेक्ट आप लोगों ने करना है। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस, एक बहुत ही अच्छा सवाल भी कई दिनों से पूछे जा रहे थे, इससे रिलेटेड आज भी मैंने एक वीडियो बनाया था, बट ये उसका कंप्लीटली अपोजिट वीडियो है एंड बहुत ही लॉजिकल वीडियो है। एंड यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि फंसने के भी चांसेस है, वो कैसे, तो ज़रूर वीडियो के साथ बने रहिए, आप लोगों को चीज़ें समझ में आएगी। देखिए, CRUDE OIL का तो न्यूज़ हर जगह पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। CRUDE OIL का प्राइस किस तरीके से बढ़ रहा है, ये मैंने आप लोगों को सेकंड वीडियो में भी यहाँ पे बताया था, राइट। सो यहाँ पे एक अच्छा खासा सवाल पूछा गया था, कौन सा, कि देखिए जब CRUDE OIL बढ़ता है, सर आपने सेकंड वीडियो में बताया कि कौन सी कंपनीज को यहाँ पे loss होगा ज़बरदस्त, वो यहाँ पे गिरती है, राइट। एंड आपने तो अच्छे कंपनीज बता दिए कि वहाँ पे आप चाहो तो बाइंग भी कर सकते हो, पर उसी के साथ साथ अगर देखा गया तो CRUDE OIL जितना महंगा होते चला जाएगा, hundred, hundred and ten, one twenty, one thirty, forty, two hundred, जितना बढ़ेगा, तो ऐसा भी हो सकता है ना कि किसी स्टॉक्स को इसका फ़ायदा भी हो। तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है बिल्कुल हाँ, यस, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो यहाँ पे कि CRUDE OIL जितना महंगा होते चला जाएगा, कुछ पर्टिकुलर ऐसे भी स्टॉक्स है उनको सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा होगा और वह वहाँ पे बहुत अच्छा खासा पैसा बन सकता है। तो सर ऐसे स्टॉक बता दीजिए, क्या उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे इसमें कुछ मतलब बहुत सारे स्टॉक्स के नाम हैं, बट यहाँ पे ज़्यादातर करके ऐसे स्टॉक है जहाँ पे मतलब आप ऑपरेटर आप लोगों को फंसा सकते हैं। देखिए ऑपरेटर मतलब कौन, मैं इससे रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। जहाँ पे मैक्सिमम रिटेल इन्वेस्टर की सोच जाती है वहाँ पे आपको ऑपरेटर देखने को मिलेंगे। मतलब मैक्सिमम रिटेल इन्वेस्टर सोचेंगे यस ऐसा होगा, इस स्टॉक के प्राइस बढ़ेंगे, खरीद लो खरीद लो, समझ जाएंगे। ऑपरेटर को पता है, वो एग्जैक्टली उसका अपोजिट कर लेते हैं, राइट। सो यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे ऑपरेटर आप लोगों को फंसा सकते हैं, आपका loss हो सकता है। क्योंकि देखिए अगर आप एक इन्वेस्टर हो, ये चैनल इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है, इसलिए मैं इन्वेस्टमेंट को ही पकड़कर बात कर रहा हूँ, मैं ट्रेडिंग के हिसाब से बात नहीं कर रहा हूँ। सो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जाओगे तो आप शायद से यहाँ पे फंस भी सकते हो, आप ट्रैप भी हो सकते हो। वो कैसे, तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ अभी कौन-कौन से स्टॉक्स इसका फ़ायदा उठा सकते हैं एंड उनके बिजनेसेस क्या है, तो चलिए वो भी आप लोगों को पता चलेंगे। तो एक एक स्टॉक को पकड़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों oil India, yes oil India की अगर हम लोग बात करें, आज देख सकते हो कितना भागा है, मुझे ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं, साढ़े नौ परसेंट। तो साढ़े नौ परसेंट भागने वाला स्टॉक क्या ये मल्टी बैगर है? तो चेक कर लेना, मेरा जो सा-, सेवन पैरामीटर वाला वीडियो है उसको ज़रूर एक बार देख लेना, तो आपको सारी चीज़ समझ में आ जाती है। तो मैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन करता हूँ, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ही मैंने ओपन किया, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, सिर्फ चार से पाँच परसेंट के रिटर्न है दोस्तों। और ये कंपनी कब से काम कर रही है? दो हज़ार नौ से। दो हज़ार नौ से लेके अभी तक कंपनी के रिटर्न्स कितने, चार से पाँच परसेंट। एंड वो भी हम लोगों ने फिलहाल की सिचुएशन को थैंक्स बोलना चाहिए, वरना ये कंपनी हम लोग को लॉस में ही देखने को यहाँ पे मिल रही थी। मतलब एक्चुअल पोजीशन अगर आप देखोगे तो कंपनी 50-60% नीचे ही थी। ये देखो 2009 से लेके 2020 या फिर चलो 2020 नहीं तो 2022-21 पकड़ लेना, ये देखिए 50% तो डाउन ही था। सो अभी की जो सिचुएशन है दोस्तों वो इस कंपनी के लिए बहुत ही फेवरेबल है। ये देखिए छः महीने की बात करें तो 35% के रिटर्न है, एक साल की बात करें तो देखिए 91% के रिटर्न है। बट फिलहाल की सिचुएशन अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये सिचुएशन कोई लाइफ टाइम तो यहाँ पे रहने वाली है नहीं, राइट। तो CRUDE OIL जितना महंगा होगा ऑयल इंडिया कंपनी बहुत फ़ायदा उठाएगी। तो क्या खरीद ले? देखिए मैं तो बिल्कुल भी नहीं खरीदूंगा, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। डेफिनेटली आप लोगों का ओपिनियन अलग हो सकता है एंड मैं लॉजिकली यहाँ पे बता रहा हूँ, मेरे कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है। मैं जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इतने लंबी अवधि से कंपनी कोई बिजनेस यहाँ पे अच्छा नहीं कर रही थी, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे गिरावट थी। तो ये फिलहाल की जो सिचुएशन है, ये जो फिलहाल जो वॉर जैसी चीज़ें देखने को मिल रही है जिसके चलते CRUDE OIL ये भड़का हुआ है, ऊपर जा रहा है, इसके चलते ये कंपनियाँ कमाएगी, कितना कितना टाइम कमाएगी, राइट। तो कभी तो जाके रुकेगा तो वापस लुढ़क जाएंगे स्टॉक। तो इसीलिए कहना चाहूँगा दोस्तों कि ऑपरेटर बहुत ही ज़्यादा शातिर दिमाग रहते हैं एंड आपको ऐसे स्टॉक्स अभी बहुत सारी जगह पे देखने को मिलेंगे, आपको रिकमेंड भी किए जाएंगे। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप चाहो तो जा सकते हो, इग्नोर मत करना, बट ये आपके ऊपर है, मैं तो यहाँ पे नहीं चाहूँगा। और रीज़न भी मैंने बताया कि प्रमोटर भी देख लेना कि कौन है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मतलब ये सरकारी कंपनी है, ऊपर से सेकंड खतरा। तो ये चीज़ भी आप लोगों ने ज़रूर दिमाग में यहाँ पे रखनी चाहिए। एंड देखिए ऑपरेटर बहुत ही शातिर दिमाग होते हैं, वो क्या करते हैं कि जो सस्ते स्टॉक होते हैं ना वहीं पे सबसे ज़्यादा मतलब तेज़ी लाते हैं। मतलब अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 9-10% की तेज़ी, अगर बहुत ज़्यादा महंगा रहेगा ना वहाँ पे नहीं जाएंगे, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर इग्नोर करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई 7000 का स्टॉक है, वो 7000 का 7.5 हो गया, 8000 हो गया, 9-10 हो गया, तो कोई खरीदेगा नहीं क्योंकि प्राइस बहुत है। तो फिर वो क्या करते हैं, छोटे छोटे कंपनीज को भगाते हैं। तो 200 250 हो गया, 260 70 80 300 हो गया, तो फिर रिटेल इन्वेस्टर को फोमो फियर होता है, मतलब ऐसा लगता है कि अरे हाथ से मौका चला जा रहा है और वो खरीद लेते हैं उसको, और बाद में वो डंप होता है तो फिर आप लोग अटक जाते हैं। आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए इसके पहले भी CRUDE OIL बढ़, बढ़ा था कि नहीं 2009 में, 2010 में, तो ये कंपनी टॉप पे थी, उसके बाद देख लेना नीचे आ गए। तो ये एक एग्जांपल हुआ। अभी चलिए बहुत सारे स्टॉक्स कवर करने हैं, आ जाते हैं next O N G C, oil and natural gas, right. Crude oil के अगर हम लोग ऑल्टरनेटिव की बात करें तो ये देखिए शुरुआत अच्छी थी, 1.5% की तेज़ी। ये देखिए शुरुआत बहुत ही कमाल की थी, गैप अप एंड उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग। सो ONGC की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे फिलहाल तो अच्छा ही चलते हुए देखने को मिलेगा। फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से 5 साल चेक करोगे तो देखिए minus fifteen percent, maximum chart pattern देखोगे तो कोई भी दम नहीं है इन कंपनीज में। तो इसलिए कहना चाहूँगा ऐसे कंपनीज को फ़ायदा ज़रूर होगा, ट्रेडर लोग उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, राइट। मैं कोई ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा हूँ। सो इन्वेस्टमेंट मतलब क्या, कंपनी फंडामेंटल स्ट्रांग होनी चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। तो ये तो मुझे नजर नहीं आता है कि ये देखिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ये भी सरकारी कंपनी है, तो ये कंपनियाँ फ़ायदा फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से उठाने वाली फ़ायदा। तो ये देखिए गेल की भी बात करें तो सवा पाँच परसेंट, राइट।
तो ये ऐसे कंपनीज है दोस्तों जो कि कई सालों से यहाँ पे सुस्त पड़ी हुई थी, पाँच साल में चार परसेंट के भी रिटर्न्स नहीं है मैक्सिमम देखोगे तो ये देखिए बिल्कुल भी नॉर्मल, मतलब यहाँ पे कोई वेल्थ क्रिएशन हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। मैं फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से बात कर रहा हूँ। सो गेल भी आप देख सकते हैं कौन सी कंपनी है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, सरकारी कंपनी है। तो इन कंपनीज को फ़ायदा ज़रूर है, इसीलिए तो ये स्टॉक भाग रहे हैं। बट क्या वो लॉन्ग टर्म के लिए कंसिस्टेंटली ऐसा ही चलेगा कि चलो फिलहाल की न्यूज़ हटा दो तो क्या ये अपने पैरों के ऊपर वापस खड़े रह सकते हैं? तो बहुत ही मुश्किल है। इनको हमेशा न्यूज़ का सहारा चाहिए होता है कि कोई ना कोई न्यूज़ आ जाए, सरकार कोई न्यूज़ सुना दे या फिर कोई ऐसी कभी न्यूज़ आ जाए कि CRUDE OIL महंगा हो जाए, तभी जाके इनको फ़ायदा होता है। अगर ये न्यूज़ को हटा दे तो ये कंपनी वापस नीचे आएगी। जैसे कि हम लोग को अभी भी देखने को मिल रहे हैं कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इनमें ऑलरेडी पुराने समय से कई सालों से पाँच पाँच छः छः साल से ट्रैप हुए हुए हैं। तो कंपनी, जैसे मैं कहता हूँ दोस्तों कि सिर्फ न्यूज़ को देखकर अगर आप लोग डिसीजन लोगे तो फिर आप बहुत बड़े नुकसान में चले जाओगे, रॉन्ग हो जाएगा आपका डिसीजन और बाद में इतना loss हो जाएगा कि वो रिकवर करना भी मुश्किल हो जाता है, राइट। हमें ऐसे कंपनीज को पकड़ना है जो कि इस न्यूज़ को भी हटा दे तो अपने पैरों के ऊपर खड़ी है एंड न्यूज़ आने के चलते उसको फायदा हो रहा है, वो तो उसका एक्स्ट्रा बोनस है फिर, राइट। तो ये चीज़ें हम लोगों के रडार के ऊपर ऐसे होनी चाहिए। ऐसे कंपनी से मैं तो यहाँ पे जाना पसंद नहीं करूँगा, ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अभी एनर्जी वाले स्टॉक कोल की बात करें, राइट, वो भी आप देख सकते हो आठ साढ़े आठ परसेंट यहाँ पे भाग रहा है। अभी कोल इंडिया तो आप लोगों को पता ही है पाँच साल से तो फिफ्टी परसेंट ही गायब है। अभी अच्छा लगेगा, ये देखिए पाँच दिन से सर क्या भाग रहा है, देखो फोर्टीन परसेंट एक महीने में फोर्टीन परसेंट, छः महीने में बात करें तो पच्चीस परसेंट, बट थोड़ा लंबा पिक्चर देखो पाँच साल में तो सीधा आधा ही कर दिया इन्होंने, जिन्होंने भी इनमें इन्वेस्ट किया था। तो इसीलिए कंपनी का बिजनेस अगर आपको अच्छा लगता है तो देखिए कोल इंडिया अच्छी कंपनी है, बट बिजनेस अगर देखा गया कोल वाला, आपको पता है इसके जितने भी अभी जो चीज़ें हैं यूसेजेस है वो धीमे धीमे आगे फ्यूचर में कम ही होने वाला है, राइट। तो इसीलिए ऐसी कंपनी में मैं तो जाना पसंद यहाँ पे नहीं करूँगा। एंड कोल इंडिया भी मुझे नहीं लगता कि आपको वापस बताने की ज़रूरत है, बट चलिए फॉर्मेलिटी अभी इतना कर लिया तो कर ही देते हैं। कौन सी कंपनी है तो नो डाउट आप यहाँ पे इजीली रीड कर सकते हो, प्रेसिडेंट ऑफ मतलब मतलब सरकारी कंपनी हम लोग यहाँ पे ऐसा बोल सकते हैं। तो अभी तक जितने भी कंपनीज है मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताई, ये कमेंट सेक्शन से मुझे पता चलता है सर ये स्टॉक खरीदूँ क्या, देखिए भाग रहा है भाग रहा है, ज़रूर भागेंगे, CRUDE OIL जितना महंगा होगा उसका फ़ायदा ये ज़रूर उठाएंगे, बट कब तक, राइट। इसीलिए मैंने कहा कि जिस वक्त अगर कुछ यहाँ पे एक खबर अगर आ गई कि यहाँ पे रशिया एंड यूक्रेन में बातचीत हो गई, सब कुछ नॉर्मल हो गया, वापस CRUDE OIL ऐसा यू टर्न ले लेगा एंड ये स्टॉक भी यू टर्न ले लेंगे एंड बाद में हम लोग ट्रैप। तो इसीलिए ऐसे इसमें मैं तो नहीं जाना पसंद करूंगा, ये मैंने अपने साइड से आप लोगों को चीज़ें बोली है। अभी जैसे मैंने आखिरी में आप लोगों को बोला कि ऐसा कोई स्टॉक है जो कि इसके बिना भी आगे बढ़ रहा है एंड न्यूज़ का भी थोड़ा बहुत फ़ायदा इसको यहाँ पे मिलता है, तो येस उसका नाम है दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री। यस रिलायंस आप देख सकते हो आज के दिन जितने भी ये गिरावटें हम लोग को देखने को मिली थी, जितने भी ये टॉप टेन टॉप फिफ्टीन स्टॉक्स को अगर आप लोग एनालिसिस करोगे, ये सारे के सारे हम लोग को किस में देखने को मिल रहे थे, लाल अक्षर में देखने को मिल रहे थे। एंड इसी में अगर आप लोग रिलायंस इंडस्ट्री को चेक करोगे तो आप लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, वो हरे निशान में देखने को मिल रहा है। चलो मैं थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेता हूँ तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा।
तो ठीक है दोस्तों, अभी आप लोग देख सकते हैं, ये देखिए पहले जितने भी टॉप कंपनी से आज के दिन हम लोग को लाल अक्षर में ही देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं अगर हम लोग टॉप कंपनीज की बात करें तो, राइट। बट फिलहाल रिलायंस हम लोग को यहाँ पे हरे निशान में देखने को यहाँ पे मिल रहा है इतने प्रेशर में भी। तो रीज़न जैसे मैंने कहा कि इनके बिजनेस के कारण हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड आप ऑब्जर्व भी कर सकते हैं जो बड़ी कंपनीज होते हैं उनमें इतनी ज़्यादा तेज़ी नहीं, जितनी जो सबसे ज़्यादा पिटे हुए स्टॉक्स है वहाँ पे सबसे ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलती है। सो इसलिए कहना चाहूँगा कि ऑपरेटर से भी आप लोगों ने संभल कर रहना चाहिए, राइट। एंड अगर आपको जाना ही है तो यहाँ पे अच्छे स्टॉक्स में यहाँ पे जाना चाहिए, ताकि कल जाकर अगर न्यूज़ रिवर्सल भी आ जाए तो वहाँ पे ऐसा फील नहीं होना चाहिए कि अरे अभी हम लोगों ने ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट किया जो कि कई सालों से 50 60 70 परसेंट नीचे ही था एंड अभी कुछ 4-5 दिनों पहले तेज़ चल रहा था। तो इसीलिए ये सावधानी बरतनी चाहिए, इसलिए ये वीडियो भी मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे बनाया है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक के थ्रू आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। अकाउंट ओपन होने के बाद आपका नाम और कौन सा अकाउंट ओपन किया मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो बेसिक ऑफ STOCK MARKET से रिलेटेड जो 25 वीडियो की जो लिस्ट है वो बिल्कुल आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे रोक लेते हैं। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।